नमस्कार दोस्तों, welcome to Adda247। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है चाइना से, और देखिए ये काफ़ी गजब बात है कि PM Modi का चाइना में एक निकनेम भी है और काफ़ी कमाल का निकनेम है। और आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मोदी the immortal, मतलब मोदी अमर, ये चाइना में PM Modi का निकनेम है। ये वास्तव में शॉकिंग बात है। अब आप देख सकते हैं कई तरह के न्यूज़ आर्टिकल हमें रिसेंटली देखने को मिले हैं। Modi the immortal, Chinese netizens thinks Indian PM is different, amazing, ये रिपोर्ट में पब्लिश किया गया। अब देखिए रिपोर्ट क्या है वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। दरअसल एक आर्टिकल की वजह से ये न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा सर्कुलेट हो रही है, तो आइए जानते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, मतलब ये जो मोदी the immortal नाम है वो क्यों रखा जा रहा है चाइनीज़ लोगों के द्वारा PM Modi का। और देखिए बहुत रेयर केस में ऐसा होता है कि किसी देश के पीएम की पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा हो कि निकनेम निकले, वो भी इतने शानदार। आइए जानते हैं, काफ़ी कुछ आप जान पाएंगे इस वीडियो में। इसे प्रस्तुत करता हूं मैं, मेरा नाम है सौरभ स्वामी। बेसिकली दोस्तों अमेरिकन जो न्यूज़ आउटलेट है the diplomat, उसमें एक आर्टिकल पब्लिश हुआ रिसेंटली, अभी कुछ दिनों पहले। उसमें PM Modi का जो व्यू है चाइना में उसको डिस्क्राइब किया गया है। बेसिकली ये आर्टिकल जो था ये इंडिया का व्यू था चाइना में, लेकिन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पैराग्राफ में इस बात को डिस्कस किया गया है कि चीन में बहुत से लोग ये मानते हैं कि Modi was very popular person. इसका मतलब ये है कि चीन में भी जो PM Modi है वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और प्यार से PM Modi को modi laoxian कहा जाता है, जिसका अर्थ है मोदी इमॉर्टल। ये जो laoxian शब्द है ये भी काफ़ी ज़्यादा अभी हाल ही में देखा गया है। कुछ ट्विटर्स जो यूज़र्स हैं इन्होंने आर्टिकल पब्लिश किए हैं। कमाल की बात है, वो सब लोग जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ हैं न्यूज़ मीडिया के। इन्होंने, चाहे वो यूरोप से हो या फिर नॉर्थ अमेरिका से हो, इन्होंने ट्वीट करके इन बात को मेंशन किया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ट्वीट है ये डेरेक जे ग्रॉसमैन का है, जो डिप्लोमेट में काम करने वाले काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है और काफ़ी अच्छा रिसर्च है इनका इंटरनेशनल रिलेशन के ऊपर। इन्होंने हाल ही में इस आर्टिकल का अपना व्यू देते हुए कहा था कि Indian PM Narendra Modi has a unusual nickname on the Chinese internet, Modi Laoxian. अब laoxian दरअसल है क्या वो हम आगे जानेंगे। तो laoxian को ही एक तरीके से सब नेम आप बोल सकते हैं, is equal to Modi immortal. इसी वजह से मोदी the immortal जो टैगलाइन है वो हमें देखने को मिल रही है न्यूज आर्टिकल्स के अंदर। देखिए दोस्तों बहुत कमाल की बात है, मतलब दोनों देशों के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट है वो है, हम जानते हैं कि LAC को लेकर हो, गलवान क्लैश के बाद में उतने अच्छे रिलेशंस इंडिया और चाइना के नहीं रह पाए हैं। एज ए डिप्लोमेटिक रिलेशन यदि हम बात करते हैं तो, जियोपॉलिटिकल रिलेशन की हम बात करते हैं तो, लेकिन इतना होने के बावजूद भी ये काफ़ी रेयर है कि किसी कंट्री का जो लीडर है उसको इस तरह के निकनेम दिए जाएं अदर कंट्रीज में, जिसके साथ उस कंट्री का डिस्प्यूट भी है। और ये जो आर्टिकल लिखा था, ये जो आप देख पा रहे हैं how is India viewed in China, ये the diplomat में लिखा गया था और इसको लिखा था एक चाइनीज जर्नलिस्ट है म्यू चुनशान ने। म्यू चुनशान जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट एक जर्नलिस्ट माने जाते हैं, जिनका इंटरनेशनल रिलेशन रिसर्च काफ़ी ज़्यादा सॉलिड है, स्पेसिफिकली चाइना का जो व्यू है, पर्सपेक्टिव जो जियोपॉलिटिकल देश हैं उनसे। तो इन्होंने ही लिखा है इस बात को कि how is India seen in China. अगर आप इस टैगलाइन को समझेंगे तो पता चलेगा कि चाइना के लोग क्या सोचते हैं इंडिया के बारे में। ये बात जो है इस डिप्लोमेट के आर्टिकल में मेंशन की गई है। तो यहाँ पर इन्होंने ये बात बताई कि चाइनीज़ लोग ये मानते हैं कि मोदी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट एक लीडर है। यानी आप ये मान सकते हैं कि ज़्यादातर जो चाइनीज़ पर्सन है वो ये मानते हैं कि मोदी के नेतृत्व में भारत जो है दुनिया के अग्रणी देशों में शामिल है। और ऐसे भी कहा जा रहा है कि एक बैलेंस को मेंटेन रखने में इंडिया काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंट टाइम पे जो फॉरेन पॉलिसी है वो पॉपुलर हो चुकी है। और ये तो आप ट्वीट देख ही रहे हैं, और ऐसे कई ट्वीट हमें देखने को मिले थे जो बाहर से किए गए थे, और इसी में ही जो modi laoxian जो नाम है उसका डिस्कशन हमें देखने को मिला। और आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ये भी बता दूं दोस्तों कि पॉपुलैरिटी में भी हम जब कभी कोई इंडेक्स देखते हैं तो पीएम मोदी का जो नाम है काफ़ी ज़्यादा अव्वल दर्जे पर हमें देखने को मिलता है। चाहे फिर वो कोई भी इंडेक्स आप देखें, कोई भी सूची आप देखें, हमें कोई भी रिपोर्ट आप देखें, तो हमें ऐसा काफ़ी ज़्यादा देखने को पहले भी मिल चुका है। अब इस डिप्लोमेट के आर्टिकल में आप यहाँ पर देखेंगे, in addition Indian Prime Minister Narendra Modi has an unusual nickname on the Chinese internet, Modi Laoxian. Laoxian refer to an elderly immortal with some weird abilities. और ये सबसे बड़ी बात है कि जो ये निकनेम है वो इम्प्लाइज करता है चाइनीज लोगों के लिए मोदी का पर्सपेक्टिव, पीएम मोदी का जो पर्सपेक्टिव है कि ये एक काफ़ी डिफरेंट लीडर है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बता दूं कि जो laoxian है इसका मतलब है क्या। तो देखिए, laoxian एक सबनेम है, और अगर आपने कोई चाइनीज़ डॉक्यूमेंट्री, चाइनीज़ मूवी देखी हो तो जो एक ओल्ड व्यक्ति होता है, जो कुंफू मास्टर होता है, जिसके लंबी लंबी सफ़ेद दाढ़ी होती है, आंखें थोड़ी कम होती है, तो उसी का एक चलचित्र जो है उसको laoxian कहा जाता है। मतलब ये एक अमर व्यक्ति है, इसीलिए the Modi immortal नाम हमें काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला। मतलब laoxian जो है वो एक कैरेक्टरिस्टिक्स है, विशेषता बताता है किसी पर्सन की, एक बुजुर्ग अमर पर्सन की जो और लोगों से काफ़ी डिफरेंट है। और चाइना में जो इंटरनेट है उसमें ये नाम PM Modi के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, जो इम्प्लाइज करता है कि PM Modi ग्लोबली जितने भी लीडर हैं उनसे कुछ अलग हैं, कुछ अद्भुत व्यक्ति हैं। अब देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये शॉकिंग कर देने वाली है कि चाइना के साथ में इंडिया के जिस तरीके से रिलेशन चल रहे हैं, जो टेंशन्स चल रही हैं बॉर्डर डिस्प्यूट्स को लेके, उसके बावजूद भी अगर वहाँ के लोग ये मानते हैं तो ये वास्तव में काफ़ी बड़ी बात है। और ये जो laoxian शब्द है ये मोदी के प्रति चाइनीज़ लोगों की जो एक कॉम्प्लेक्स फीलिंग है उसको दर्शाता है, जिसमें वंडर शामिल है, जिसमें क्यूरियोसिटी शामिल है, जिसमें जिज्ञासा शामिल है, ये आप मान सकते हैं। दोस्तों, वैसे एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा कि PM Modi पहली बार ऐसा नहीं है कि चाइना में पॉपुलर नहीं है। हम अगर पहले की कुछ बातें देखें तो हमें पता चलता है कि PM Modi पहले भी चाइना में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। इवन 2014 में जब PM Modi पहली बार पीएम बने थे, उसके बाद जब यह मई 2015 में चाइना विजिट इन्होंने करी थी, चाइना की यात्रा पर जब PM Modi गए थे तो वहाँ पर इन्होंने अपना अकाउंट खोला था। और शीना वेइबो दरअसल एक चाइना में ट्विटर के जैसा ही आउटलेट है जिस पर लगभग 58 करोड़ से ज़्यादा यूज़र हैं। मतलब चाइना में फेसबुक, ट्विटर ये सब बैन है, तो चाइना का खुद का जो ट्विटर है उसका नाम है शीना वेइबो। शीना वेइबो पर PM Modi ने अकाउंट भी खोला था और एक दिन में इनके 10,000 से ज़्यादा फॉलोअर हुए थे। और किसी भी ग्लोबल लीडर के द्वारा ऐसा होना बहुत बड़ी बात है। और इंडिया के पहले ऐसी पर्सनैलिटी थी जिन्होंने शीना वेइबो के ऊपर, स्पेसिफिकली यदि हम पॉलिटिकल लीडर्स की बात करते हैं तो पास्ट में जो पीएम प्रेसिडेंट रहे हैं उन्होंने भी ऐसा नहीं किया था। PM Modi ने अकाउंट खोला शीना वेइबो पर और आप देख सकते हैं ये 2015 का आर्टिकल है, Narendra Modi scores big hit by opening Weibo account. ये चाइनीज मीडिया ने भी क्लेम किया था। 6 दिन में 50,000 से ज़्यादा फॉलोअर इनके हुए थे और तब से आप ये मान सकते हैं कि उस छवि को ही काफ़ी डेवलप किया गया था। और उससे पहले भी PM Modi काफ़ी ज़्यादा चाइना में पॉपुलर थे। लेकिन दोस्तों 2020 के अंदर आपको पता हो तो गलवान क्लैश के बाद में इंडिया ने कई तरह के ऑपरेशंस किए। स्पेसिफिकली जो डिजिटल स्ट्राइक की थी चाइना के ऊपर वो काफ़ी अहम थी। 54 चाइनीज़ जो एप्लीकेशंस हैं इंक्लूडिंग टिकटॉक, वीचैट, ये सब बैन कर दी गई थी और ये काफ़ी बड़ा ऑपरेशन था इंडिया के लिए और चाइना को काफ़ी लॉस होता है इस पर्टिकुलर न्यूज़ से। उसके बाद चाइना ने PM Modi का जो वेइबो अकाउंट है इसको ब्लैंक कर दिया, शट डाउन कर दिया था। और देखा, ऐसा कहा जाता है कि उस समय PM Modi के 1 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर जो है वो माने जा सकते हैं, जो कि किसी भी ग्लोबल लीडर के नहीं हैं। तो जैसे ही इंडिया ने कोई एक्शन लिया था, PM Modi का जो वेइबो अकाउंट है वो शट डाउन कर दिया गया चाइनीज़ जो गवर्नमेंट है उसके द्वारा।
और यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो म्यू शुनशान है जिन्होंने ये आर्टिकल लिखा है, इन्होंने साफ साफ शब्दों में कहा है कि जो चाइनीज़ लोग हैं वो मोदी की पोशाक, इनकी जो कपड़े हैं और जो हाव भाव है, दोनों को पसंद करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ उनकी कुछ पॉलिसीज़ के भी फ़ैन हैं। मतलब इंडिया के कुछ पॉलिसीज़ रिसेंटली जो पास्ट ईयर्स में हम देखें तो इसके काफ़ी ज़्यादा फ़ैन हैं चाइनीज़ लोग। कुछ चाइनीज़ लोगों का ये मानना है कि रशिया, अमेरिका सहित जो अलग अलग देश हैं उनके साथ भारत के काफ़ी अच्छे रिलेशंस एक सिंबल स्थापित करते हैं इंडिया के लिए कि इंडिया आज ऐसा देश है जो लगभग हर कंट्री से अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करता है, फिर चाहे वो रशिया ही हो या फिर वो यूएसए हो। इस बात का बिलीव करते हैं चाइनीज़ लोग, तभी शायद एक डिफरेंट लीडर के रूप में वह पीएम मोदी को देखते हैं। और म्यू शुनशान ने यह भी कहा है कि मैं पिछले 20 सालों से अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग कर रहा हूँ और चाइनीज़ लोग जो है, स्पेसिफिकली जो चाइना का इंटरनेट है, जैसे ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है चाइना के, वहाँ पर किसी विदेशी नेता का निकनेम देना बहुत रेयर केस है, और वो भी निकनेम कोई ऐसा वैसा नहीं है, the immortal जैसा कुछ निकनेम, laoxian जैसा कोई निकनेम देना बहुत ही रेयर है, मतलब ऐसा बहुत कम देखने को मिलता है, आज तक देखा नहीं गया है। और मोदी का ये जो सबनेम है काफ़ी ऊपर है। निश्चित रूप से आप ये मान सकते हैं कि जो पीएम मोदी का इन्फ्लुएंस है चाइनीज़ पीपल पर वो काफ़ी ज़्यादा है। एक काफ़ी बड़ी छाप जो है पीएम मोदी ने चाइनीज़ लोगों पर छोड़ी है, फिर चाहे वो पॉलिसीज़ हो या फिर उनका एक अलग मेथड हो। इस पर्टिकुलर आर्टिकल में ये बात भी मेंशन की गई है कि चाइना हमेशा से पाकिस्तान का यूज़ करके इंडिया को काउंटर करने की कोशिश करता है, चाहे फिर वो किसी भी तरीके से लोन दे के हो या कोई वेपन को असेंबल करके हो, कुछ भी करके हो, लेकिन ये जो पॉलिसी है चाइना की ये अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं हो पा रही है। उल्टा इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो दरार है वो ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, इस तरह के आर्टिकल हम देखते हैं कि China moves to counter India with arm sales to Pakistan. और चाइना इस तरह के बहुत से कदम उठा चुका है, चाहे फिर वेपन्स को भेजकर पाकिस्तान में या फिर लोन पाकिस्तान को प्रोवाइड करके। लेकिन चाइना की ये पॉलिसीज़ जो है वो काम आगे नहीं करने वाली है, इस बात में भी बिलीव करते हैं चाइनीज़ लोग। और आपने देखा हो तो अभी हाल ही में कुछ सालों से चाइना में भी शी जिनपिंग का विरोध हो रहा है, चाहे फिर वो ज़ीरो कोविड पॉलिसी को लेकर हो या उनके कुछ डिप्लोमेटिक पॉलिसीज़ को लेकर हो, काफ़ी ज़्यादा विरोध जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग इनको देखने को मिला है। तो दोस्तों ये है पर्टिकुलर न्यूज़, आपको जरूर कुछ नया जानने को मिला होगा। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको जरूर बता दूं, अगर आपने Adda247 application download नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें। प्रीलिम्स के लिए जो रिवीजन बैच है आप ज्वाइन कर सकते हैं, स्पेसिफिकली प्रीलिम्स के लिए बनाया गया है। क्लासेस आप ले सकते हैं सीसेट की अगर आपको कोई कंफ्यूज हो तो, और फाउंडेशन बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं 2024-25 के लिए। प्राइस को लेकर आपको बिल्कुल भी नहीं घबराना है, कूपन कोड में सीधे Y572 लगाना है, जैसे ही आप Y572 लगाएंगे आपको काफ़ी अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। 16,000 रुपये का कोर्स आपको 3,500 रुपये के आसपास में मिल सकता है। और किसी भी कोर्स को एनरोल करने के लिए Y572 जो डिस्काउंट कोड है, कूपन कोड है, वो लगाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों ये था इस वीडियो में। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। धन्यवाद।